हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो मैं चैनल सबको बेरी गुड मॉर्निंग आज है संडे संडे यानि पाइक राइड तो यह जो संडे है मेरे लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है क्योंकि आज मैं टेस्ट करने जा रहा हूं मेरा गोप्रो हीरो 7 ब्लैक हां बहुत दिनों के बाद मैं इसका जो सेट अप मैं रेडी कर चुका हूँ तो इसका जो सेट अप है वो एक्च्वल में मैं रेडी कर पाया हूँ या नहीं और यह कैसा परफॉर्म करेगा हाई स्पीड में नाइट में तो वही दिखने के लिए मैं आज निकलने वाला हूँ छोटा सा तो एक बर मैं आपको दिखा देता हूँ मेरा सेट अप कैसा हुआ है यह है मेरा गोप्रू का सेट अप तो मैं मुझे पता नहीं है इसका एंगल कैसा रखना पड़ता है और कैसा इसको वाइस रेकॉर्डिंग करना पड़ता है और एक्च्वल में हाई स्पीड में यह वाइस रेकॉर्ड कर बाता है यह यह नहीं वहीं देखने के लिए मैं आज निकलने वाला स्मॉल सा राइट पर तो चलिए आप लोगों से रोड पर मिलते हैं हलो फ्रेंड वल्कम तो मैं चैनल तो आज हमको लोग यानी मेरे तो तिर फ्रेंड में देखें हम लोग थोड़ा राइट ने वाला है थोड़ी थोड़ी थोड़ तक ज्यादा दूर नहीं तो इस ब्लॉग में मैं अर्फिस्ट करूंगा कि मेरा ये गोप्रो सेट अप कैसा है और इस सेट अप कैसा कम कर रहा है तो साउन्स वगेरा कुछ शीक ना होने पर गालिया मत देना मैं पहली बार गोप्र यूज़ कर रहा हूँ तो ये मेरे नॉलेज के बाहर है तो मेरा सब दोष पीछे है और एक दोष नहीं जा सकता इसे हम देखते हैं तो देखते हैं जा सकते हैं कितना दूर जा सकते हैं हम लोग झाल झाल सकते हैं झाल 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 तो यह है मेरा RC390, तो देख सकते हो, वहाँ पड़े डाविनार और अपाची भाई, पर 220 नहीं आ सका अभी तक, यह है मेरा RC390, देख सकते हो, 155 टॉप किया मैंने आज, तो अभी फोटो सेशन चल रहा है, हम लोगों का, बिच्चु है, फोटो किच रहा है, तो यह हमारा राइड यही पर खतम होता है, तो थोड़ी देर बाद हम घर चले जाएंगे, अपने अपने घर, तो यह देखिए, मौसम, बहुत ही खुबसूरात सा मौसम है आज, तो अंदेरा हो गया, टाइम हो गया, तक्रीबन, छे बजग गया, जो, प्रौए और्क का नाय आह वो कने वाक्वार कवरा पू ценहीं प्रत प्रण करोग प्राएंगे, तो अपने और बाद कि आया शाया है, तो जो अचल सभ़ारा है, तो तो प्या है, ये हुआ है, तो जो जो जोर जोर जो प्याँ ए Hat qualche खो जो जो बू़त픈 लोकिंग्लास खॲ्णा अच से अजय को नो कोडा यहाँ है धिंग्लास कोड़ा से अंजय कणिवाला से घखagensी जनााच। चोलो आस्तित आड़ा आलो देगो वर बोलो, वाइन, सर वाइन, वा एगो जाइन, वाइन वाइन आए लगए में कल आए लगए कि अाल और लगए करेंगा है बाला आचा तो ही? अधा शल्दी सेल्टी यह एड़ी यह एड़ी ठाह्वाला आप थेंक्यू थेंक्यू देखावगे अबड़कल के? हाँ हाँ हो थेंक्यू हलो फ्रेंड्स, फेरी गूड मोर्निंग तो एक्छुल में क्या हुआ कि कल रात को मैं बहुत देर से घर प्याया और वीडियो बनाने का कोई भी मन नहीं कर रहा था तो इसलिए मैं आज वीडियो कंटिनियों कर रहा हूँ तो काम की बाद में आते हैं एक्टुल में मेरा जो गोप्रो सेटाफे थीप था थोड़ा प्रयूलर मुझे हुआ फर्स्ट प्रयूलर में कि यह हेलमेट है, बहुत ही चीप क्वालिटी का है, तो वो मेरा हेट पे ठीक टक फिटिंग नहीं हो रहा आता, इसलिए बार बार निच्छे चला हा रहा आता, क्योंकि गोप्रो का जो वैट होता है बहुत ही ज्यादा होता है, नॉर्मल एक्षन कैम्रा के मुकाबले, तो वो एक प्रॉब्लेम हुआ और जो दूसरा प्रॉब्लेम हुआ कि गोप्रो जब मैं 50 kmph के अंदर होता हूँ तो गोप्रो मेरा वोइस रेकॉर्ड कर सकता हूँ इडाउट एक्सटर्नल एनी माइक ठीके तो जब भी मैं 50 kmph के उपर चला जाता हूँ बाइक को लेके तब गोप्रो मेरा वोइस के अलावा सब कुछ रेकॉर्ड कर रहा हूँ तो यह एक डिजाडबंटेज है और जो गोप्रो का क्वालिटी लगा हाई स्पीड में इवेन मैंने बाइक को 155 तक खिचा तो उस हाई स्पीड में भी गोप्रो का जो स्टेविलिटी था जो सेटब के अलावा गोप्रो मोटो व्लोगिंग के लिए बेकार हैं तो यही है मेरा एक्सपीरियेंस तो नेक्स्ट व्लोग में मैं गोप्रो को लेके ही थोड़ा वीडियो करूंगा और गोप्रो जब आया है तो अब तो वीडियो बनता ही है बॉस तो चलिए अच्छे रह बाइ बाइ बाइ